नमस्कार जैहिंद मैं नहीं कहूँगा मेरे प्यारे भाईयो बैनो मैं नहीं कहूँगा मित्रो मैं केवल कहूँगा मेरे प्यारे देशवासियो गलत हो जाएगा किसी और तरह से संबोधित करने में कि आप लोग सब लेबल करेंगे कि ये भक्त है मैं किसी का भक्त नहीं हूँ केवल अपनी भारत माता का भक्त हूँ राश्ट भक्त हूँ देश भक्त हूँ और आज बहुत दुख है इस बात का कि हम सब हाथ पे हाथ धरे बैठे हैं देश चार साल की असीम प्रगती के बाद फिर एक ऐसे मोड पे आख खड़ा हुआ है छे महिने में चुना होने वाले है और विपक्ष के सब लोग इस बात की खुशी मना रहे हैं कि मोदी का समय पूरा हुआ वाह खुशिया मनाई है लड़ू बाटिये बहुत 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 शर्मनाग बात है कि 70 साल बाद एक ऐसा आदमी आया है जो देश को आज एक ऐसे मुकाम पे ले आया है कि आज जब हम विदेशों में सड़क पे निकलते हैं तो लोग मुस्कुरा के कहते हैं यूर फॉम इंडिया वाह वेरी गुड कांट्री इतने साल हो गए हम लोग बाहर जब रहते हैं शर्म आती थी ये सोचके कि देश में कितनी गंदगी है कितना करप्शन है लोग जिस तरह से एक दूसरे के साथ विवहार करते है और जिस तरह से एक दूसरे के साथ उनका उठना बैठना है उसमें कितना contradiction है हमारे मूल सिध्धान्त कुछ और थे और हमारा व्यवहार कुछ और हिपोक्रिट्स बोलते थे इंडियन्स को बाहर क्यों? क्योंकि एक तरफ जहां हम बोलते हैं कि भारत हमारी माता है वहीं हम उसी देश को लूटते हैं करप्शन में सबसे बड़ा नाम रहा है इंडिया का पिछले 70 सालों में आज चार साल हो गए एक ऐसा नेता एक ऐसी सरकार आई है कि एक केस नहीं है करप्शन का और आज हम लोग इसी बात की खुशी मना रहे हैं कि उसके जाने का समयाने वाला है शायद मैं कुछ नहीं कहता और आप सब की तरह हम सब की तरह सिर्फ चुप रहता और दुख मनाता लेकिन आज इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पहली बार मेरे अपने प्रदेश से मध्य प्रदेश से जो चुनाओ के रिजल्ट्स की मुझे बिलकुल अपेक्षा नहीं थी वही हुआ प्रदेश के चुनाओ के रिजल्ट्स आए मध्य प्रदेश का सबसे ज़्यादा शौकिंग मेरे लिए इस ही रहा क्योंकि मैं वहीं पला हूँ वहीं बढ़ा हूँ इंदौर मेरी जंग भूमी है 20 साल हो गए मुझे इंदौर से बाहर आए हुए लेकिन हर साल कम से कम एक या डिर्व महीने के लिए मैं वापस इंदौर जरूर जाता हूँ और सड़कों पे घूमता हूँ लोगों के साथ मिलता हूँ वो देश मेरा है वो शहर मेरा है लेकिन 20 साल पहले मुझे याद है हम लोग हमेशा यह सोचते थे कि यार इस शहर का कुछ नहीं हो सकता सड़कों में गड़े नहीं गड़ों में सड़के ढूंटे थे हम इतनी धूल इत्ती मिट्टी इत्ती गंदगी होती थी कि सुबह जब स्कूल जाते थे यूनिफॉर्म पहन के सफेद का लर्का तो घर आते थे काला हो जाता था लड़कियों की छिल खानी होती थी गुंडा गर्दी खुले आम होता था चोरी चकारी सब होती थी सड़के खराब गंदगी के नाम पे तो पूछो मत लोग बड़ा तारीफ करते हैं कि इंदौर के पोहे, जलेबी, कचोडी बरे फेमस हैं, बिलकुल है लेकिन वो कैसे पता चलता था दुकानों के बाहर जो कूडा, करकट और कागज पड़ा रहता था, उसको देखके लगता था कि यार वाह, काफी लोग आके खाके गए हैं जरूर यहां की जलेबी बड़ी अच्छी होगी और आज उस प्रदेश के मुख्य मंतरी शिवराज सिंग चोहान जी ने क्या काम किया है पिछले दस साल उस आदमी ने इतनी महनत करी इतनी महनत करी और खास कर पिछले पाँच सालों में जब से सरकार स्टेट में भी बीजेपी की थी और सेंटर में भी बीजेपी की थी उनका तालमेल इतना अच्छा रहा पिछले दो साल लगातार वही इंदौर जिसको हम गाली देते थे, अपना शहर होने के बावजूद, अज पिछले दो साल से वही शहर इंडिया का फर्स्ट रैंक्ट क्लिनस सिटी, क्लिनस सिटी के नाम पे जाना जाता है। भारत में, यह आश्चेरे की बात नहीं है। क्या अपने आप यह हो रहा है काम, कोई जादू गरा के कर रहा है। आलू डाला, सोना निकाला, ऐसा कोई जादू हो रहा है महाँ पर। शिवराज सिंग चौहान ने जितनी महनत मध्यप्रदेश में करी है, शायद ही किसी ने कर ही होगी। पिछली सरकारों ने तो लूट लिया, जब हम स्कूल में पढ़ते थे दिगवजय सिंग चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे। पूरा मध्यप्रदेश बीमारू स्टेट के नाम से जाना जाता था। इंडिया में थर्ड पूरस्ट स्टेट था मध्यप्रदेश, आ जली में, आज वहाँ सर्प्लस है, वहाँ की जीडीपी 5.9% है, आप क्या सोचते हैं, ये सब अपने आप हो गया। इतनी सारी योजनाएं और इतना सारा काम जो मध्यप्रदेश में शिवराज जी ने किया है, उसके बदले उनको हार प्रदान करना शर्मनाग बात है, बह किछ और नहीं आत्मत्या ही कहूंगा मैं, देख लीजेगा अब आप आने वाली सरकार क्या करती है, आप ही का चुनाव था, आप ही ने चैन किया, बदाई हो आपको, लेकिन ये गलती अब सेंटर में फिर से मत दोराईए, छै महीने बाद फिर से चुनावने वाले हैं, ज GST हो, demonetization हो, उसके बारे में आप और हम कितना जानते हैं जो बोल सकते हैं, अरे एक परिवार, एक बीवी और दो बच्चों वाला घर तो हम संभाल पाते नहीं, वो आदमी पुरा देश संभाल रहा है, और चार साल में आप उसकी ranking करने लगेंगे, उसकी rating करने लगेंगे क्या ये बात बड़ा नहीं है, कि देखते देखते एक हफ़ते के अंदर, विजयमालिया आ गया, क्रिश्चन मिशेल आ गया, जिनको पीछे पढ़के उन्होंने एक्स्ट्रडाइट किया, और वापस इंडिया लेके आए, ये कोई आसान बात है, हम लोग सब बड़ा कुрाते हैं, कि वो तो विदेश आतरा कर रहे हैं, इधर घूम रहे हैं, अधर गूम रहे हैं, मैं भी अपनी नौकरी में बहुत ट्रैول करता हूं, आसान बात नहीं है, बार-बार ट्रैول करना, जोज बिस्तर बडलता है, तक्या बडलता है, कमरा बडलता है, आदमी सो न आदमी बिस्तर पर बैटके सोचता रहता है कि क्या करूनीन नहीं आ रही है। ऐसे में 65 साल का आदमी जिसको किसी से लेना एक न देना दो, वो आपके और हमारे लिए देश देश भटक रहा है। सिर्फ इसलिए कि वो पोलिटिकल सपोर्ट वो गेन करे ताकि भारत का नाम न जादू था हुआ। अगर मोदी जी ने सारे राष्ट्रों का सपोर्ट नहीं गेन किया होता और उन सब के पोलिटिकल प्रेशर के कारण हमारा यस्तित्व नहीं बनता जो आज है, तो चाइना आज भी हमें वैसी दबाता जैसे पहले दबाता आया है। आज इस्रेयल का हम लेकिन जैसे ही इंडिया इरान से तेल लेना चाता है, यूएस कहता है कोई बात नहीं, आपके एले सारे गुना माफ है। क्यों ऐसा करते हैं? क्योंकि उन्हें पता है इंडिया की कीमत, वो कीमत कहां से आई? यही काम है प्रधान मंतरी का, चार साल में उन्होंने जो किया है, वो कोई प्रधान मंतरी इतने साल में नहीं कर पाया है, यह सोचने वाली बात है। और क्या चाहते हैं हम? कब तक हम मुफ्त की रोटी खाना चाहेंगे? किसी को नौकरी चाहिए, तो किसी को लोन वेवर चाहिए, किसानों को क्यों मुफ्त में मिले सब? Just because वो किसान है, अरे जरा बुद्धी लगाई आप लोग, किसान चाहता है कि उसे ज़्यादा दाम में बेचने को मिले, हम चाहते हैं कि हमें सस्ते दाम में दाल, चावल, आलू, टमाटर, प्याज मिले, यह संभव कैसे है? अगर आपको चीज सस्ती चाहिए और किसान को कमाई ज़्यादा चाहिए, तो गैप भरेगा कौन? सोचिए ज़रा, टैक्स्पेर काई पैसा है, खुद अपना पैसा आप लगा रहे हैं, सोचिए क्या चाहते हैं आप, और क्यों किसान के सारे रिंड माफ कर दिये जाएं? हमारी सानुबुती है किसान के साथ, लेकिन हमारी सानुबुती है देश के हर व्यक्ति के साथ, जो मेहनत कर रहा है, जो कमाने के लिए दिन रात एक कर रहा है, फिर चाहिए वो खेत में हल जोतरा हो, चाहिए वो लैप्टॉप का बैट टांग के लोकल ट्रेन में भाग रहा हो, हर किसी की मेहनत की कीमत है भई, भगवान न करे कल आपको करण के बिल्ज आप पे करो क्यों भाई कर्ज क्यों माफ किया जाए कर्ज हमने लिया है चुकाना हमारा फर्ज बनता है सिंगापॉर में आके देखिए असी साल के बुजर्ग फूड कोर्ट में काम करते हैं जूटा पोँचते हैं कुडा करकट उठाते हैं सिर्फ टूरिस्ट की तरह आके यहां मत घूमिये यहां रहे के आम आदमी का जीवन देखिए यहां कुछ भी फ्री नहीं है आदमी मरते दम तक काम करता और अपने स्वा करते क्या हैं हमें यह मुफ्त में चाहे नौकरी हो चाहे करजा माफ करना हो यह आदत से बाहर आना पड़ेगा आप कहते हैं एंप्लॉइमेंट नहीं है कहां से होगा एंप्लॉइमेंट रिजर्विशन दे दे के आप जो अंडिजर्विंग हैं उनको क्वालिफाइड मेक इन इंडिया मेड इन इंडिया इतने सारे योजनाए बनाई हैं जिनके तहट आप यंग्स्टर्स को प्रमोट कर सकते हैं एंट्रेपरिनर्शिप के लिए उन्होंने कितना काम किया हैं देखते देखते आज इंडिया में इतने बिजनस नए नए छोटे छोटे बिजन यहां तो यह पूड़ा भी उठा रहे हैं और दूसरी तरफ प्रगती भी कर रहे हैं थोड़ा दया भी करिये जब आदमी देश विदेश घूम के आता है काम करके नौकरी करके तो जब अपने घर पहुंचता है तो सोचता है कि उसके बीवी उसके बच्चे उसको पानी दें अगर ताली नहीं बजा सकते तो बुरा ही तो मत कीजिए जड़ा सोचिए कहां प्रधान मंत्री नरेन मोदी और कहां आपके ये सब बाकी जो छोटे-मोटे नेता हैं जिनको NCC नहीं पता जिनको कुम्ब करन योजना नाम देने की सूचती है जिनको ये नहीं पता कि GDP क्या है और देश कैसे चलता है सिंगापोर जब आए उनसे पूछा गया कि आपके परिवार का क्या योगदान है तो वो एक मिनिट के लिए रुख गये कि यार मेरे परिवार का इस देश को बनाने में क्या योगदान है जवाब नहीं दे पाए वह आप ऐसे लोगों को देश का भवश्य सौपना चाहते हैं तो सोच समझ के करिए आपका भवश्य है हमारा भवश्य है यह हमारा देश है मैं यह नहीं कहूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक करिए शेर करिए क्योंकि उसकी कोई जरुरत नहीं है मैं एक आम से आम आदमी हूँ मेरे कहने से कुछ भी न मिलने के लिए था मेरा यह पूरा विश्वास है कि अगर कोई आदमी सच्चे मन से काम करता है अगर उसके इंटेंशन में प्यूरिटी है अगर उसके इंटेंशन में कमिट्मेंट है अगर उसके अंदर सच्ची देश भक्ती है तो यह पूरी काइनात उसके साथ रहेगी पूरी स्रिष्टी उसका साथ देगी। जब मन साफ हो और इरादे नेक हो तो आपके और मेरे वीडियो लाइक करने और शेयर करने से उसका काम बढ़नी जाएगा और कम नहीं हो जाएगा। जिसके साथ ईशवर है जिसके साथ काइनात है वो जीतेगा और अवश्य जीतेगा क्योंकि उसके साथ सब का अशिरवाद है। मेरी ये बात उन तक पहुँचे आप तक पहुँचे या ना पहुँचे मुझे केवल इस बात का संतोश है कि आज मैंने मेरे मन की बात अट लिस्ट उन लोगों से शेयर करी जो थोड़ी देर के लिए आँख बंद करके इसको एक बार और देखेंगे या सुनेंगे और सोच करेंगे मोधी तो आज हैं भगवान करें उनकी बहुत लंबी उमर हो लेकिन 20 साल 25 साल 30 साल बाद वो रहें ना रहें जैसे सुभाश को भुला दिया जैसे पटेल को भुला दिया जैसे तिलक को भुला दिया ये दुनिया मोधी को भी भुला देगी लेकिन हम अपनी नजर समझ कर दीजिए, उस आदमी को दीजिए जो आपके और हमारे लिए काम कर रहा है खुद के लिए बिलकुल भी नहीं जैहिन